हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नए धमाकेदार वीडियो में। तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है क्योंकि मैं आपके लिए एक ऐसा स्टॉक लेके आया हूँ जिसका शेयर प्राइस अभी आप लोग देख सकते हो कितना चल रहा है, चार दशमलव सेवन फाइव रुपीज़ ऑलमोस्ट आप मान सकते हो साढ़े चार रुपया मान सकते हो या पाँच रुपया मान लो, तो कितना कहाँ कितने रुपये का है। आप यदि इसमें क्या कहते हैं सौ शेयर खरीदने जाओगे तो चार सौ पचहत्तर रुपये का सौ शेयर मिलेगा आपको, चार सौ पचहत्तर रुपये का सौ शेयर आपको ईजिली मिल जाएगा। तो इसमें आप सौ शेयर खरीद के दस पंद्रह साल के लिए यदि भूल जाओ तो आपको इतना बेनिफिट दे के जाएगा। क्योंकि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, अभी देख ही सकते हो एक साल के अंदर कितना रिटर्न प्रोवाइड कर दिया, सतासी परसेंट का रिटर्न। अच्छे अच्छे स्टॉक जो बड़े स्टॉक होते हैं जो जिन जिनका शेयर प्राइस पंद्रह सौ, दो सौ, पंद्रह सौ या दो हज़ार या ऑलमोस्ट मान लो आठ हज़ार रुपया हो, जिनका शेयर प्राइस बड़े बड़े होते हैं, वो भी एक साल के अंदर सतासी परसेंट का रिटर्न नहीं हाल ही प्रोवाइड करते हैं। बट ये चार रुपये का स्टॉक, साढ़े चार रुपये का स्टॉक आप मान सकते हो, इसने आपको सतासी परसेंट का रिटर्न प्रोवाइड कर दिया। तो इसके अंदर कुछ ना कुछ तो पोटेंशियल है इस, इस स्टॉक के अंदर। मैं सब कुछ वन बाई वन बताऊंगा, उससे पहले इस वीडियो को आप लोग शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ एंड इस वीडियो को लाइक कर दो। और मैं बात करूँ एक साल की, वो पाँच साल के अंदर, तो पाँच साल के अंदर आप लोग देख सकते हो पाँच साल के अंदर दो सौ चौवन परसेंट का रिटर्न। तो सब कुछ अच्छा है ना। और सबसे बड़ी बात, इसमें इन्वेस्ट करने का रीज़न क्या है, इसमें मैं क्यों इन्वेस्ट करूं। इतना छोटी सी कंपनी है जिसका मार्केट कैप ज़्यादा नहीं है, केवल बयालीस करोड़ रुपया मार्केट कैप है, तो इसमें मैं पैसा क्यों लगाऊं? कहीं मेरा पैसा डूब गया तो, मेरा चार सौ पचहत्तर रुपया डूब गया तो तुम दोगे? नहीं भाई, मैं नहीं दूंगा चार सौ पचहत्तर रुपया। आप मान लो आपका चार सौ पचहत्तर रुपया गिर गया, आ, आपके जेब से गिर गया, मैं इस स्टॉक के शेयर को, सौ शेयर को खरीद के मैं कम से कम दस पंद्रह साल के लिए भूल जाऊंगा, एक, एक महीने का रिचार्ज नहीं करवाऊंगा, बट मैं ये शेयर खरीद लूँगा। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, एक चक्कर विश्वास करना। सबसे बड़ी बात, इसमें जो डेट है, कर्जा, वो जीरो के बराबर है। कंपनी के पास कोई कर्जा नहीं है, किसी का एक रुपया बाकी नहीं है कंपनी की, किसी को एक रुपया चुकाना है कि मुझे उस, मैं उसका एक रुपया बाकी हूँ, मुझे देना है। तो इसके माने बयालीस जो इसका ऑलमोस्ट तिरालीस करोड़ रुपया जो है इसके पास मार्केट कैप इसी का है। एंड तिरालीस करोड़ रुपए में जो इसमें प्रमोटर होल्डिंग कितना है मैं बताऊं, पचास परसेंट प्रमोटर होल्डिंग है, पचास परसेंट से भी ज़्यादा प्रमोटर होल्डिंग है। तो इसके माने जो कंपनी का मालिक है वो ट्रस्ट कर रहा है कि ये कंपनी आने वाले समय में ये और ज़्यादा मुनाफा मुझे देगी, कंपनी आगे चल के ग्रो होगी, इसीलिए उसका जो प्रमोटर होल्डिंग है पचास परसेंट है। यदि प, प, वो चाहता तो सारा क्या कहते हैं सारा बेच के स्टॉक बाहर निकल जाता, भाग जाता, तो कंपनी कुछ करता ही नहीं। तो इसमें दो पॉइंट हो गए कि डेट जीरो है, प्रमोटर होल्डिंग पचास परसेंट से ज़्यादा है, and profit growth and sales growth भी इसमें बहुत अच्छा है। तो इसीलिए ये स्टॉक अभी आप लोग देख सकते हो एक साल के अंदर सतासी परसेंट का रिटर्न प्रोवाइड कर दिया। तो यही होता है, यही सब कुछ देखा, देखा जाता है एक।
जब किसी भी आप एक स्मॉल कैप कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हो, एक पेनी स्टॉक में इन्वेस्ट कर रहे हो, तो वो क्यों बढ़ेगा, मैं इसमें इन्वेस्ट कर रहा हूँ तो वो स्टॉक आगे क्यों बढ़ेगा, इसका जवाब आपके पास होना चाहिए। मान लीजिए हंड्रेड परसेंट नहीं है, फिर भी आपके पास फिफ्टी परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट होना चाहिए। ये नहीं कि आप स्टॉक का शेयर प्राइस देखें कि चार रुपये का मिल रहा है, तीन रुपये का मिल रहा है, चलो खरीद के भूल जाता हूँ। तो उसको खरीदने का क्या फ़ायदा, उसके अंदर कुछ तो फ्यूच, फ्यूच, फ्यूचर में आगे बढ़ने का कुछ ना कुछ तो होना चाहिए पोटेंशियल कि वो आगे बढ़ सकता है। और मैं बता दूँ ये किस सेक्टर का कंपनी है, फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है, फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है, ये कैपिटल प्रोवाइड करती है। अभी मैं आपको बताऊँ कंपनी का क्या नाम है, आप लोग देख सकते हो, ये आशीर्वाद कैपिटल करके कंपनी का नाम है। इससे गूगल पे टाइप करके फर्दर रिसर्च करके और थोड़ा बहुत और इसमें आप इन्वेस्ट करके दस पंद्रह साल के लिए आंख मूंद के भूल जाना है। एक दूसरे डीमेट अकाउंट में ऐसे जितने मैंने पाँच छः स्टॉक बताया हूँ, और वीडियो देख लेना, मैंने पाँच छः स्टॉक के बारे में बता रखा हूँ, उसमें सब अच्छे स्टॉक हैं, बट यही है सब पेनी स्टॉक हैं, तो ये रिस्क थोड़ा रहता है, सोच समझ के लगाना, ज़्यादा रुपया नहीं लगाना, मिनिमम सौ क्वांटिटी खरीद लेना, सौ शेयर खरीद लेना, उससे ज़्यादा भी नहीं खरीदना, और दस पंद्रह साल के लिए उस डीमेट अकाउंट को, उस ऐप को अनइंस्टॉल करके भूल जाना।